आगरा में सरवाधेत लोगप्रिय चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें 35 घंटे के लिए लगाया गे लॉगडाउन में बेवजे सरकोपन निकलने वालों के खुब चालान किये गए सुबह पुलिस एक्शन में दिखाई दी लेकिन बाद में खाना पूर्ती करती हुई नजर आई इस दोरान डॉक्टर के यहां जाने वाले लोगों को ही छूट दी गई कोरुना संखमर तेजी से फैल रहा है फिर भी जनता नियम कानून का पालट नहीं कर रही है इसके चलते 35 घंटे का कर्फिय लगाया गया कर्फिय का असर शेहर में दिखाई दिया फिर भी कुछ लोग दो और चार पर यह वाहन लेकर बेवजय सड़कों पर घूमने के निकले ऐसे लोगों के वाहनों के पुलिस ने चालान भी किये सुबह पुलिस एक्शन में दिखाई दी लेकिन दोपहर के बाद खाना पूर्ती होती ही दिखाई दी सरकार की गैडलाइन के अंसाथ शेहर में छोटी दुकानों के साथ साथ बाजार बंद रहे अनुती दिये जाने के करण शेहर में दवा की दुकाने खुली रही शेहर भर में बैरिय लगा कर पुलिस ने सुबह ही चेकिंग अभियान शुरू कर दिया वेवजय घरों से निकलने वाले लोग पुलिस के निशाने पर रहे इस दोरान पुलिस से बचने के लिए होस्पिटल जाने का भी लोगों ने सहारा लिया सड़क पर मौझूद पुलिस ने आज शेक कारे से जाने वाले लोगों के वाहनों के चालान नहीं किये पुलिस के सहयोग के लिए सिविर डिफेंस की टीम भी मौझूद रही करफी में कुछ आटो और मैवरी रिक्षा भी सड़क पर गूमती भी नजर आये पुलिस शेहर भर के चाराहों पर मौझूद रही लेकिन द्वेपहर को शक्ति नहीं दिखाई दी इस वज़े से लोगों का आवागावन बना रहा उमेश शर्मा स्टी नीजागरा